नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने इस पसंदीदा यूट्यूब चैनल में। जी हाँ मित्रों, UPSSSC PET Exam 2022 को लेकर के जो हमारी श्रृंखला चल रही थी सामान्य ज्ञान GK GS को लेकर के, हमारा प्रथम जो टॉपिक था भारतीय_इतिहास के अंतर्गत, ठीक है, सिंधु घाटी की सभ्यता को लेकर के सेकंड क्लासेज हमारी आ चुकी है। तो यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और सब्सक्राइब करने के पश्चात पास में जो बेल आइकन है उसको प्रेस करेंगे ताकि समय से लेटेस्ट वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा मित्रों, और तैयारी आपकी बेहतर चलती रहेगी। हम अध्ययन करेंगे सामान्य अध्ययन GK GS के लेकर के UPSSSC PET 2022, super TET, लेखपाल, यूपी पुलिस कांस्टेबल आदि एग्जाम्स को लेकर के हमारे भारतीय_इतिहास की सिंधु घाटी की सभ्यता को लेकर के मित्रों। जी हाँ, अब तक सेलेक्टेड प्रश्न जो बने हुए प्रश्न हैं और आने वाले एग्जाम्स में आपके बन सकते हैं, वे सभी प्रश्न आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे मित्रों। तो वीडियो को लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे अधिक से अधिक अपने सभी मित्रों के साथ। तो हमारा टुडे की श्रृंखला का हमारा प्रश्न है संख्या 15 तक हमारे प्रीवियस क्लास में आपने देखा होगा, यदि नहीं देखा है तो वीडियो को लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ देख करके देख सकते हैं, ठीक है। तो 16वां प्रश्न है आपका, वह है हड़प्पीय नगर जिसका प्रतिनिधित्व लोथल का पुरातत्व स्थल करता है, किस नदी पर था? नर्मदा, माही, भोगवा, भीमा। प्रश्न को अच्छे तरीके से रीड करेंगे और ऑप्शन को भी रीड करेंगे, कोई भी गलती ना हो, ठीक है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, भोगवा नदी पर था जो हड़प्पी नगर का प्रतिनिधित्व स्थल, ठीक है। अगला प्रश्न आपके लिए, हड़प्पा सभ्यता स्थल लोथल स्थित है, यानी हड़प्पा सभ्यता का जो स्थल है लोथल, वो कहाँ पर है? गुजरात में है, पंजाब में है, राजस्थान में है या फिर सिंध में है? यहाँ से आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लोथल स्थल जो है हड़प्पा सभ्यता का वो कि गुजरात में है, ठीक है। एक एक प्रश्न इंपॉर्टेंट है, तो यदि आप प्रश्न का आंसर लगाना चाहते हैं तो वीडियो को बीच में पॉज कर देंगे, उसके पश्चात आंसर लगाने की आप बेहतर तरीके से कोशिश करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न आपका, सिंधु घाटी सभ्यता का पत्तन नगर था? हड़प्पा, कालीबंगा, लोथल, मोहनजोदड़ो। तो यहां पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सिंधु घाटी सभ्यता का जो पत्तन नगर था वो क्या था? लोथल था, ठीक है। अगला प्रश्न आपके लिए, भारत का सबसे बड़ा हड़प्पन पुरा स्थल है? आलमगीरपुर, कालीबंगा, लोथल, राखीगढ़ी। तो यहां से आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, राखीगढ़ी आपका करेक्ट आंसर है, क्योंकि भारत का सबसे बड़ा हड़प्पन पुरा स्थल राखीगढ़ी है, ठीक है। अगला प्रश्न आपके लिए, सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे आत्मा और ब्रह्मा में, कर्मकांड में, यज्ञ प्रणाली में, मातृ शक्ति में। तो यहाँ से आपका राइट आंसर हो जाएगा मातृ शक्ति में, यानी सिंधु घाटी के लोग जो विश्वास करते थे। आपका अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी के लोग पूजा करते थे पशुपति की, इंद्र और वरुण की, ब्रह्मा की, विष्णु की। तो यहाँ से राइट आंसर आपका हो जाएगा पशुपति की, यानी सिंधु सभ्यता के जो लोग पूजा करते थे वो पशुपति की, ठीक है। अगला प्रश्न आपके लिए, मोहनजोदड़ो एवं हड़प्पा की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी थे, यानी उस समय जब मोहनजोदड़ो में पुरातत्व खुदाई हुई थी तो उस समय प्रभारी कौन रहे थे, ठीक है। Lord Macaulay, sir John Marshall, Clive, colonel Tod. तो यहाँ से आपका राइट आंसर हो जाएगा सर जॉन मार्शल। मोहनजोदड़ो एवं हड़प्पा की जो पुरातत्विक खुदाई हुई थी उस समय ये प्रभारी थे, ठीक है। अगला प्रश्न आपके लिए, सिंधु सभ्यता की विकसित अवस्था में निम्नलिखित में से किस स्थल से घरों में कुओं के अवशेष मिले हैं? हड़प्पा में, कालीबंगा में, लोथल में, मोहनजोदड़ो में। तो यहाँ से आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, मोहनजोदड़ो में मिले, ठीक है, कुओं के अवशेष। अगला प्रश्न आपके लिए है, सर्वप्रथम मानव ने निम्न धातु का उपयोग किया, सोना, तांबा, चांदी, लोहा। तो सबसे पहले जिस धातु का मानव के द्वारा प्रयोग किया गया या उपयोग किया गया उस धातु का नाम पूछा गया है। तो यहाँ से आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, तांबे धातु का सबसे पहले मानव के द्वारा प्रयोग किया गया, ठीक है। एक एक प्रश्न सेलेक्टेड है, विभिन्न एग्जाम्स में आए हुए हैं और वर्तमान एग्जाम्स में आपके एज it is प्रश्न पूछे जाने वाले हैं मित्रों। हड़प्पा कालीन स्थलों में अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई है? अभी तक जो धातु की प्राप्ति नहीं हुई है उस धातु का नाम पूछा गया है, तांबा, स्वर्ण, चांदी, लोहा। तो यहाँ से आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, लोहा की जो है अभी तक प्राप्ति नहीं हुई है, ठीक है। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा स्थल घग्गर और उसकी सहायक नदियों की घाटी में स्थित है? ठीक है, ऐसा कौन सा स्थल है जो घग्गर और उसकी सहायक नदियों की घाटी में स्थित है? आलमगीरपुर है, लोथल है, मोहनजोदड़ो है, बनावली है। तो यहाँ से आपका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन डी की ओर, जो घग्गर और उसकी सहायक नदियों की घाटी में स्थित है वो है बनावली है, ठीक है। अगला प्रश्न आपके लिए, धौलावीरा जिस राज्य में स्थित है वह है गुजरात, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान।
तो यहाँ से आपका राइट आंसर हो जाएगा धौलावीरा जिस राज्य में स्थित है वह है गुजरात, यानी कि ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। एक एक प्रश्न सेलेक्टेड है तो वीडियो को लाइक करते चलेंगे, शेयर करते चलेंगे मित्रों। नेक्स्ट प्रश्न आपका, हड़प्पन संस्कृति के संदर्भ में शैलकृत स्थापत्य के प्रमाण कहाँ से मिले हैं? कालीबंगा से, धौलावीरा से, कोट डीजी से या फिर आमरी से? वीडियो को बीच में पॉज कर देंगे और आंसर लगाने की कोशिश आप करेंगे, ठीक है। तो यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा धौलावीरा, ठीक है, ऑप्शन बी बिल्कुल से करेक्ट हो जाएगा। हड़प्पन संस्कृति के संबंध संदर्भ में शैलकृत स्थापत्य के जो प्रमाण मिले हैं वो कहाँ से मिले हैं? धौलावीरा से, जो कहाँ स्थित है? राजस्थान में, ठीक है, ये भी ध्यान रखना है आपका। अगला प्रश्न आपके लिए, एक उन्नत जल प्रबंधन व्यवस्था का साक्ष्य प्राप्त हुआ है आलमगीरपुर, धौलावीरा से, कालीबंगा से, लोथल से। तो यहाँ से आपका राइट आंसर है ऑप्शन बी धौलावीरा से, ठीक है। एक उन्नत जल प्रबंधन की व्यवस्था का जो साक्ष्य प्राप्त हुआ है वो धौलावीरा से प्राप्त हुआ, ठीक है। आपका अगला प्रश्न है, हड़प्पन स्थल सनौली के अभी हाल में उत्खननों से प्राप्त हुए हैं, क्या प्राप्त हुए? मानव समाधान, पशुओं के समाधान, आवासीय भवन, रक्षा दीवार। तो यहाँ से आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मान, मानव समाधान जो है हड़प्पन स्थल की जो सनौली है वहाँ से प्राप्त हुए हैं, ठीक है, उत्खनन में। अगला प्रश्न आपके लिए, वस्त्रों के लिए कपास की खेती का आरंभ सबसे पहले किया गया था, यानी कपास खेती का आरंभ सबसे पहले कहाँ पर किया गया था? मिस्र में, मेसोपोटामिया में, मध्य अमेरिका में या फिर भारत में। तो यहाँ से आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी भारत में, ठीक है। अगला प्रश्न आपके लिए, निम्न स्थानों में से किस एक स्थान पर सिंधु घाटी सभ्यता से संबंध विख्यात वृषभ मुद्रा प्राप्त हुई है? विख्यात वृषभ यानी कि बैल की मुद्रा, ठीक है, हड़प्पा से, चन्हूदड़ों से, लोथल से, मोहनजोदड़ो से। तो यहाँ से आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है, ठीक है, एक विख्यात वृषभ मुद्रा। आपका अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस पशु का अंकन हड़प्पा संस्कृति की मोहरों पर नहीं मिलता है? नहीं मिलता है, ठीक है, बैल, हाथी, घोड़ा, भेड़। तो यहाँ से आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न आपके लिए, किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त नहीं हुए हैं? अवशेष शेर, घोड़ा, गाय, हाथी। तो यहां से आपका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन बी की ओर, घोड़ा जो पशु है उसके अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता से प्राप्त नहीं हुए हैं। आपका अगला प्रश्न, मृण पट्टिका पर उत्कीर्ण सींग युक्त देवता की कृति प्राप्त हुई है। उत्कीर्ण सींग युक्त देवता कहाँ से प्राप्त हुई है? बनावली से, कालीबंगा से, लोथल से, सुरकोटडा से। तो यहाँ से आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कालीबंगा से। ठीक है, अगला प्रश्न आपके लिए, निम्नलिखित में से कौन सी सभ्यता नील नदी के तट पर पनपी? ऐसी कौन सी सभ्यता थी? ठीक है, रोमन सभ्यता, सिंधु घाटी की सभ्यता, यूनानी सभ्यता, मिस्र की सभ्यता। जो सभ्यता नील नदी के तट पर पनपी थी वह है आपके ऑप्शन डी में मिस्र की सभ्यता। ठीक है, एक एक प्रश्न एग्जाम के लिए सेलेक्टेड है मित्रों, तो बिल्कुल से वीडियो को लाइक करते चलेंगे, शेयर करते चलेंगे। अगला प्रश्न आपके लिए, लेखन कला की उचित प्रणाली विकसित कर प्राचीन सभ्यता थी। कौन सी सबसे पहली सभ्यता थी जिसने लेखन कला की प्रणाली का विकास किया? ठीक है, सिंधु, मिस्र, सुमेरिया, चीन। तो यहां से आपका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन सी की ओर। वह जो सभ्यता थी जिसने सबसे पहले लेखन कला की उचित प्रणाली का विकास किया था वह सुमेरिया थी। ठीक है, तो मित्रों टुडे के टॉपिक का यहीं पर सेलेक्टेड प्रश्नों की श्रृंखला है। आगे हमारे नेक्स्ट टॉपिक चलेगा आगे की वीडियो में। तब तक आप सभी को नमस्कार है। और यदि आपके द्वारा अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया गया है, तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर कर देंगे अधिक से अधिक संख्या में। मिलते हैं मित्रों हम नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक आप सभी को नमस्कार है। तैयारी करते रहिए और जॉब पाते रहिए मित्रों। धन्यवाद।